प्रफेशनल रूटर लेके आऊं दो तो ये पहले जोंसा ब्राण था हटैची के नाम से इनके पावर टूल आते थे अब जो होकी के नाम से आते हैं दो तो अगर मैं ब्रांड की बात करूँ तो ये जैपनिस ब्रांड है तो आपको पता ही है इनकी होकी कंपनी के जोंसे पावर टूल है इनका ये प्रफोर्मोंस कितना जवरदस्त है दो तो काफी टूल मैंने करने से पहले मैं आपको इसका बोक्स भी दिखा देता हूं दोतों बोक्स के पहले मैं इसका आपको मोडल नंबर भी दिखा देता हूं सामने से क्रीन पर आपको नजर आ रहा होगा M12SA2 यह दोस्तों इसका मोडल नंबर है दोस्तों यह हकोकी कंपनी का हमें वरंटी कार्ड मिलता है जिसके अंदर कंपनी दो साल की हमें वरंटी देती है आम हम कोई भी रूटर वगारा परचेज करते हैं तो इसके अंदर छे मीने या एक साल की मिलती है इसके अंदर कंपनी ह में दो साल की वरंटी दे रही है और दोस्तों एक इसके साथ यूजर मैनेबल मिलता है जब हम कभी भी वर्किंग वारा करते हैं तो जानी कि इसको एक बार पढ़ लेना है इससे बहुत जारा हमें गाइडनेस मिलेगी अधिता है तो इसके साथ कुछ हमें आसेसरी मिलती है दोस्तों एक हमें स्पैलर मिलता तैस नंबर का और दोस्तों यह इसको बोलते आम तौरफ का पेंटर भाई निम्यों में बोलते हैं कि किस काम आती है यह भी बताऊ तरफ क्रिके से हम इसका करेंगे और जो तो इसके साथ चार हमें बटर्फ्राइ body new दूरूं मिलते हैं दो स्टीईस के स्कूरू मिलती है दो हमेवेश में दोतों मिलते है और दोतों ये किस यह कृती है में 1974 कर दोतों इसके साथ हमें ये फैंक्स मिलती है जिसकी मंदसे यह हम कोई भी बिजनी ऊग़ारा करने है तो यह भी मताओंगा किस जगा काम आएगी और द्र्टों हमें इसके ब्यूस के यह डियाल लाते हो एक हमें कि मैकर दूटि इसका चेम साब डूसे किलोसे सब्सक्राइब दूस्टो अगर मैं इसकी वाट की बात करूं तो इसके सतरा सोग अगर अगर मैं इसके आपको कलर कोंबिनेशन बताऊं तो यहां पर मटेलिक ग्रेय तो ब्लैक है यह ग्रीन है यह भी मटेलिक है दो तो अगर इसके बोडी स्टेक्चर की बात करूं तो काफी हैवी डूटी है अगर आपको यहां पर देखो हिकोकी कंपनी की ब्रांडिंग नजर सकतां कारण किया है जोत्तो क्यारेकर निवा क्या करते हैं करते हैं हमारी क्लोज हो जाती है क्लोज होने कारण क्या होता जारते सिक यहीं conteúdo नीचि नहीं होता तो चैनल को उपन कर लेनी है। दो तो यसे कि मैंने आपको green color बताया यह वला दो तो यह यानि कि रवड है silicon रवड है यानि कि इसका फैदा यह होता है एक तो vibration router के अंदर बहुत ज़्यादा कम होती है और हमारी जोंची grip है इसको पकड़ने के लिए असानी होती है कभी भी यानि कि पसीना वगारा आता है ह हमारे हाथ से हैंडल इसका चोड़ता नहीं है जितने भी आपने रूटर वगारा या ट्रीमर देखेंगे उनके हैंडल सीधे होते हैं यानि कि हमारी इतनी हाथ की grip नहीं बनती अगर मैं देखू इस तरीके से इसको पकड़ता हूं इसमें क्या थमगा एक तो रेस्ट बन मैं बना हैं तो हमारे हैं इसके मारे सांव और लगा देंगे तो इस तरीकिसे मैं इसको लगा दिए अब्र करें रहा है घर दंगा तो यह सब यह सब्सक्रां से क्मेंट करके आंब और दोस्तों कई बार क्या होता है हमें बिट बहादना पड़ता है या में आगे से एंची टेप से नापना पड़ता है तो कंपनी ने यह सूलत दे रखी है यहां पराव विंडो नजर आ रही होगी एक तरफ उन्होंने एंची में दे रखें जितनी भी आपको अग्जस्ट कर सकते हो यह दो आप इसके यहां से अग्जस्टमेंट बगएरा कर सकते हो यहां में पाबर का सुच मिलता ओन ओफ करने के लिए क्योंकि यह भी हमारे हाथ में रहता है यानि कि यह नहीं इसको आगे पीछे करके लगा रहा है आम ट्रीमर या रूटर में कहता हो ऊपर की दिक्कत आती है और दोतों कभी भी कि हम अपना बीट वगारा चेंज करते तो इसके यहां पर शापट लोग है तो यह भी बहुत अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है यह दो अगर मैं दोतों इसकी बात करूं तो ऊपर क्या होता है आम ट्रीमर या रूटर के अंदर यहां पर यहां इस पर तो बैकलाइट शीट लगी है आम ट्रीमर रूटर में क्या होता है प्लास्टिक की शीट होती जिसके कारण असानी से यह वर्क नहीं करता तो दोतों कई बार हमें उसमें तेल वगारा लगाना पड़ता है इसके अंदर आपको ऐसी कोई चीज नहीं लगा रूटर वगारा क्या होते हैं तो उसके अंदर योव कारण बड़े बिट हमारे आनी सकते हैं यह ल के इसके ऊपर को ने की होती है company ने अगर इसके साथ जमसी स्लिदा है हमें सबस्क्रीश किरीव वायर मिलती है काफी लंभी वायर है कि यह भी copper वायर होती है तो इसके साथ 2-pin का आए socket मिलता है तो यह हमारा dust collector होता है यह हमारा इस जगा लगा जाता है अगर आपके बाब बैग है तो बैग भी लगा सकते हैं वेक्यम पैप इसके अंदर लगा दो किस तरीके से हम फिट करेंगे तो यह हमारी मेक्रोगजस्ट्मेंट होती है अगर इसको भी देखो अगर प्लास्टिक की नोब के उपर इन्हों नो किस तरीके की लर्निंग की बना रखी है यह तरीके से हम मैक्रोगजस्ट्मेंट करने के बाद हम यहां से बटर फ्लाई को टइट कर देंगे और जे इस जगा यह आएगी अअ आप इसको दोनों तरफ से डाल सकते हैं लेटं और राइट यहां से लोगफ को हम टटर कर देंग यहां से भी पिए तो जब हम कभी भी router bit को इसके अंदर router के अंदर इस्टॉल करते हैं तो यह हमें collect दी होती है । जब हम इसकी thread ऐसे हाँ से करते तो इतनी तरीके से balance बन नहीं पाता है तो कई बार क्या होता है जो हमारी नजर नहीं पकड़ पाती तो हमारा जो जैसे मैंने अपना 12 mm का फिट करना है तो मैं क्या करूँगा को इसके अंदर डिूंगा ये लेकर दिए तो जैसे मैंने कर दी अब क्या करूंगा जो उनसी कॉलेट होगी हमारी बिल्कुल बैलनस में आजेगी अब इसके बाद मैं फिर इसको उपर कर दूगा यह देखें तो मैं बिट को लगाऊंगा इसके अंदर तो जो उनसा बिट का बैलनस है बिल्कुल जीरो जीरो आएगा इससे क्या होगा इसकी मदद से क्या होगा जो उनसे मैंने यह आपको इस तरीके से करके दिखा है इसके साथ का होता है वाइबरेशन बिल्कुल भी नहीं आएगी आपके यानि कि अगर बिट चलाओगे तो बिल्कुल भी वाइबरेशन नहीं आएगी इसके अंदर क्या होग दोस्तों जो मैं आज आपको डिजयन बना कर दिखाँ औगा सबसे पहले क्या होता है हमें उसकी मेजर्मेंट वगहरा करनी पड़ती है तो कागज के ओप yr करके दिखाइए आप ड्रेक्ट वोड के ओपर भी कर सकते हो क्योंकि इसके ओपर मैंने काफी वीडियो बना रखी है अगर आपको मेजरमेंट के इसके ओपर वीडियो देखने हैं तो नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक देदूगा वीडियो का वहां जाके देख सकते हो तो दोस्तों ये से ये मैंने मेजरमेंट करके तो ये हमने इसका फर्मा तियार कर लिया जिसके अंदर हमारा रूटर ऐसे घूमेगा तो यानि की जून सी हमारी मेजरमेंट होगी बिल्कुश परफेक्ट होगी ये दोस्तों आज मैं आपको कोपी गाइड और रूटर की मत बिडियो को like करो वो चैनल को subscribe कर दो स्कुष को हमें इस तरीके से ना कि हमने पर हमें के इस क्लाइब निशान लगा लेंगे तो निशान से यहोगा पicias फर्मा इस लेंज से चलाएंगे तो पहले हमारा कोई भी डिजाइन आएगा उपर नीचे नहीं आएगा तो इहां से हम नाप लेंगे कितना है मैं तो आपको एक डेमो करके दिखा रहा हूं नो इंची पांसुद इदर लगा लेंगे हम इसकेल जासी धार की मदद से हम इसका निशान खीच लेंगे तो जो साब फर्मा इदर से आपका राइट अंगल होना चाहिए जितना आपने छोड़ना है वो जो छोड़के लगा लेना है तो मैं क्या करूंगा यहां से बराबर कर लेंगे हम तो नीचे से ऐसे करेंगे तो मैंने इसके अंदर कीले लगा रखें दो और इसके अंदर हम अब आपना रूटर चला देंगे अपना फर्मा उतारने से पहले आपने का करना यहां मार्किंग कर लेनी है आपको पता लग देगा अगला निशान आपने किस पर लगाना यह देखें दोस्तों यह दो को ब्लोग कितना अच्छा बना यह तो इसी तरीके से जुन से मैंने बोले था निशान ये निशान को नाप लेंगे कितना है तो उसी तरीके से हम निशान लगाएंगे जोंसा पैरलर जोंसा मैंने निशान लगाए था इसके ओपर फर्मा रखके हम क्या करेंगे यहां से जितना था इतना निशान इसके अंदर रख लेंगे तो हम फर्मे को इस तरीके से फिट कर दोस्तो हमने एक किसम का फर्मा बना लिए यह देखिए जितना डिस्टेंस है तो यहां से फिट करके हम इसको इदर फिट कर देंगे इस तरीके से और जोंसा मैंने नीचे निशान लगाया था इसको हम इसके साथ बराबर रख लेंगे तो हमारा बिलकुल फरक नहीं आएगा कर यह दखो इस तरीके से हम करेंगे तो इस तरीके का हम ने यह कैंडर तियार कर रखा है क्योंकि बार बन निशान लगाने की जूरत नहीं पड़ेगी तो ऐसे हमने दो पीस तियार कर रखे हैं यह दूखो यह मैं आपको पूरे वीडियो बर अगर ध्यान से देखो गए भी आप लोगों को पता लगी गए इसका बारी को अकार प्रापों को अ confess को अवार, बेक सबस्क्राइब लोतो खोतो बाहरा हुआ पस्टतत नगर कोजए बाहरा हुआ झाल दोस्तों रूटर की मज़से देखे किस तरीके से हमने डिजाइन निकाला है दोस्तों आम तोर पर आप किसी को भी दिखाऊ को कहेगा है यह तो CNC मशीनों द्वारा ही तियार कर रखा है हम तो इस रूटर की खासी है यह है कि आम तोर पर कोई भी हमारा रूटर रूटर होता ऽी निकाल का तरफ मुव कर लेना हुआ कि में काम करना चालू कर देगा तो आपको निचम bonum यह जैसे करेंगे आपको नीचे नजर आ रहा होगा यह देखिए मेकलोग इजस्ट्मेंट का ये फैदा जिए जितने भी आप डीप में डूटर का बिट लेकर जाना चाहते हो तो अपने हिसाब से आप इसकी सैटिंग जीरो जीरो पर कर सकते हो अगर मैं इसके प्रैज की बात करूँ जिस इसका प्रफोर्मस एक इसका यान की प्राइज कुछ भी नहीं है थो आपको क्या करना है पिन को नंबर दे देना तो जितने भी डिलर होंगे आपके सामने आ जाएंगे ईयां कि रिजिस्टर डिलर होंगे हकोकी के वहाँ जाके भी आप इनसे पर्चेज कर सकते हो तो कि के के प्लेंजींग तो दोफ्तों ये आपको वीडियो कैसी लगी अच्छी लगी तो चैनल को लाइक करना सब्सक्राइब करना साथ में बेल आइकन का बटन दबाने के बाद ओल का बटन दबा देने जिससे आने वाली वीडियो की नोटिक्वेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी मिलते हैं नह पर देने वालों जाएग खेंगा